दोस्तों, आपका स्वागत है mybigguide smart class के रात आठ बजे वाले क्विज में। इस क्विज में हम आपसे प्रश्न तो पूछते ही हैं, साथ में उसके बारे में आपको जानकारी भी देते हैं।
My big guide smart class join करने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ घंटी ज़रूर दबाएं, जिससे नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले।
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में और इस वीडियो में आपसे पूछने वाला हूं दस प्रश्न। ये सारे प्रश्न आपके सामने लाइव आएंगे और लाइव के दौरान आपको इस प्रश्न का सही उत्तर देना है। हर सही उत्तर के लिए आपको खुद को एक अंक देना है और वीडियो के आखिर में आपको ये तय करना है कि आपको कुल कितने अंक मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज।
तो दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला प्रथम भारतीय समाचार पत्र कौन सा है? Option number A the Hindu, option number B Amar Ujala, option number C Hindustan या ऑप्शन नंबर डी दैनिक जागरण। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A the Hindu. The Hindu का पहला इंटरनेट संस्करण सन उन्नीस सौ पचानवे में आया था। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय समाचार पत्रिका कौन सी है? Option number A India Today, option number B Saheli, option number C Champak, option number D कोई नहीं। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A India Today. India Today का ऑनलाइन संस्करण 2005 में उपलब्ध हुआ था। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए एक दिसंबर, ऑप्शन नंबर बी पाँच दिसंबर, ऑप्शन नंबर सी दो दिसंबर या ऑप्शन नंबर डी दस दिसंबर। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी दो दिसंबर। कंप्यूटर साक्षरता दिवस हर वर्ष दो दिसंबर को मनाया जाता है, जिससे लोगों के मन में कंप्यूटर के प्रति जागरूकता उत्पन्न की जा सके। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है किसमें? Option number A DPC, option number B PPM, option number C DPI या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी डीपीआई। दोस्तों, डीपीआई की फुल फॉर्म होती है डॉट पर इंच, यानी एक वर्ग इंच में कुछ डॉट्स की संख्या। अब ये डीपीआई जितने ज़्यादा होंगे उतना ही ज़्यादा बेहतर प्रिंटर ग्राफिक को प्रिंट कर पाएगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, पीडीएफ का पूर्ण रूप क्या है?
Option number A portable document file, option number B portable document format, option number C portable data file, option number D portable data format. आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number B portable document format. PDF का इस्तेमाल आप ज़्यादातर ई बुक पढ़ने के लिए करते हैं। इसमें जो फॉर्मेटिंग के ऑप्शन है वो ज़्यादातर लॉक रहते हैं, यानी आप इस पीडीएफ में कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट होता है वो सिर्फ पढ़ने के लिए काम आता है और एक बहुत छोटी सी फाइल बनती है, इसलिए हम कहते हैं पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, डॉस का पूर्ण रूप क्या है? Option number A disk operating system, option number B data operating system, option number C disk operating software, option number D data operating software. आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A disk operating system. असल में आप जिस ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे हैं वो असल में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित है, जो विंडोज़ आप यूज़ करते हैं। लेकिन इससे पहले जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते थे वो इस तरीके के नहीं होते थे। जब कंप्यूटर पहली बार आया था तो यहाँ पर आपकी जो डायरेक्टरी थी, जो आपकी फाइल थी, उनको मैनेज करने के लिए डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम यानी डॉस का इस्तेमाल किया जाता था। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से कोई एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कौन नहीं है बताइए। Option number A Solaris, option number B Symbian, option number C Firefox, option number D kernel. आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी कर्नेल। बाकी जो तीनों हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। असल में कर्नेल खुद में कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, लेकिन आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का एक बहुत महत्वपूर्ण भाग होता है। इसे ओएस की फाउंडेशन लेयर भी कहते हैं। असल में आपके कंप्यूटर को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों की आवश्यकता होती है और हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में एक कनेक्शन बनाने के लिए आवश्यकता होती है कर्नेल की। कर्नेल आपके हार्डवेयर और आपके ऑपरेटिंग सिस्टम या एप्लीकेशन के बीच में एक ब्रिज का काम करता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, बाइनरी संख्याओं में प्रयोग होती हैं। ऑप्शन नंबर ए दो संख्याएं, ऑप्शन नंबर बी तीन संख्याएं, ऑप्शन नंबर सी चार संख्याएं या ऑप्शन नंबर डी पांच संख्याएं। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए दो संख्याएं। बाइनरी संख्याओं में केवल दो अंक होते हैं, जीरो और वन। इसका प्रयोग मशीनी भाषा में प्रोग्राम लिखने के लिए किया जाता है। बाइनरी नंबर को द्विधारीय संख्या भी कहते हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, बारकोड रीडर क्या है? Option number A input, option number B output, option number C प्रसंस्करण या ऑप्शन नंबर डी भंडारण। आपका समय शुरू होता है अब।
तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, इनपुट। असल में बारकोड रीडर का प्रयोग बहुत सारे मॉल्स और दुकानों पर किया जाता है, उनके जो भी प्रोडक्ट होते हैं उनकी जानकारी को सहेजने के लिए। अब बारकोड रीडर से केवल एक बार में ही स्कैन करने पर वो सारी जानकारी आपके कंप्यूटर सिस्टम में आ जाती है, इसलिए जो बारकोड रीडर है वो एक इनपुट डिवाइस है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, साटा का पूर्ण रूप क्या है? Option number A series advance technology attachment, option number B serial advance technology attachment, option number C simple advance technology attachment या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number B serial advance technology attachment. SATA एक प्रकार की केबल होती है जिसके माध्यम से आपके मदरबोर्ड से आपकी हार्ड डिस्क को या डीवीडी ड्राइव को कनेक्ट किया जाता है। इसको शॉर्ट में सीरियल एटीए भी बोलते हैं।
आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बताइए। हम कल रात आठ बजे आपके लिए फिर ऐसा ही क्विज लेके आने वाले हैं जो आपके ज्ञान में और ज़्यादा बढ़ोतरी करेगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।